Hello friends, G Singh helping hand channel पर आपका स्वागत है। हम चर्चा करने जा रहे हैं rh incompatibility पर। हियरिंग इंपेयरमेंट के जो कारण हैं उनमें से एक कारण rh incompatibility भी है। तो ये क्या चीज़ है, कैसे इससे बचा जा सकता है, तो इसी पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। सबसे पहले हमें समझना होगा ब्लड ग्रुप को। ब्लड ग्रुप होता क्या है, कितने प्रकार का होता है। ब्लड ग्रुप चार प्रकार का होता है, ए, बी, ए बी और ओ। अगर हम किसी के ब्लड को स्लाइड पर लगाकर माइक्रोस्कोप से देखते हैं तो जो लाल रक्त कोशिकाएं होती हैं, रेड ब्लड सेल, उनके ऊपर एक प्रोटीन लगी होती है, एक एंटीजन होता है। उसके डिजाइन से ये डिसाइड होता है कि ये कौन सा ग्रुप है। अगर वो एंटीजन का आकार त्रिभुज की आकृति की तरह नुकीला होता है तो ये ए ग्रुप होता है। दूसरी चीज है ब्लड के अंदर जो प्लाज्मा होता है, प्लाज्मा में तैर रही एंटीबॉडी, प्लाज्मा में एंटीबॉडी जो तैर रही है वो ए और बी होती हैं। अब अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए है तो उसके ब्लड में एंटीबॉडी बी मिलेगी, और ब्लड ग्रुप अगर बी है तो एंटीबॉडी ए मिलेगी। अब ब्लड ग्रुप बी कैसे देखते हैं? बी के ऊपर जो एंटीजन लगा होता है, रेड ब्लड सेल के ऊपर जो एंटीजन लगा होता है वो कर्व शेप में होता है। जैसे बी के दो कर्व बने होते हैं, उसका सिंगल कर्व होता है, तो कर्व शेप में होता है तो वो बी है। अब बात आती है कि एंटीबॉडी ए में ए क्यों नहीं हो सकती, तो ये कुदरत का निज़ाम है कि ए के अंदर बी और बी के अंदर ए होती है। क्यों? क्योंकि ए एंटीबॉडी की आकृति त्रिभुजाकार अंदर को धसी हुई होती है, यानी जैसी एंटीजन रेड ब्लड सेल के ऊपर लगी हुई है बिल्कुल वैसा ही डिजाइन अंदर को धसा हुआ है। यानी अगर ए ब्लड ग्रुप के अंदर ए एंटीबॉडी होगी तो ये रेड ब्लड सेल के साथ फंस जाएगी, तो प्रवाह में दिक्कत आएगी, तो क्या होगा, व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। तो कितना बढ़िया सिस्टम है हमारे शरीर में कि अगर ब्लड ग्रुप ए है तो एंटीबॉडी बी है, तो अगर ब्लड ग्रुप बी है तो एंटीबॉडी ए है। चलिए चलते हैं तीसरे ब्लड ग्रुप की ओर। तीसरा ब्लड ग्रुप है ए बी, यानी उसमें ए वाला त्रिभुज भी है और बी वाला कर्व भी है, दोनों एंटीजन एक साथ हैं। तो दोनों एंटीजन एक साथ होने की वजह से उसका नाम है ए बी। अब प्रश्न ये उठता है कि अब इसमें एंटीबॉडी कौन सी होगी, क्योंकि जो भी एंटीबॉडी होगी वो फंसेगी। तो ए बी ब्लड ग्रुप में एंटीबॉडी नहीं होती। आगे चलते हैं ब्लड ग्रुप ओ। ओ यानी जीरो, ओ की शक्ल ही जीरो है। तो ब्लड ग्रुप ओ का जो रेड ब्लड सेल होगा वो बिल्कुल राउंड होगा, उसके ऊपर किसी प्रकार का कोई एंटीजन लगा नहीं होता है, किसी प्रकार का कोई प्रोटीन लगा नहीं होता है। तो ये हैं चार प्रकार हमारे ब्लड ग्रुप के। नेक्स्ट चीज है ब्लड ग्रुप नेगेटिव और पॉजिटिव भी तो होता है। यही नेगेटिव और पॉजिटिव को ही आरएच कहा जाता है। आरएच शब्द जो है ये आया है रेसस से। रेसस बंदरों पर वैज्ञानिक वीनर उनके ब्लड पर जब रिसर्च कर रहे थे तो उन्होंने सबसे पहले इस प्रोटीन को, इस एंटीजन को देखा। उन्होंने देखा कि ए बी के अलावा एक चकोर आकृति भी उस रेड ब्लड सेल के ऊपर विराजमान है, लेकिन सभी में नहीं है, किसी में है तो किसी में नहीं है। तो इस एंटीजन का नाम उन रेसस बंदरों के नाम पर रेसस रखा गया, यानी शॉर्ट फॉर्म में आर एच।
अब भौतिक विज्ञान में नेगेटिव चार्ज का मतलब होता है कि चार्ज ले रहा है, ऋणात्मक। पॉजिटिव का मतलब है धनात्मक, यानी दे रहा है। लेकिन बायोलॉजी में पॉजिटिव का अर्थ है प्रेजेंट और नेगेटिव का अर्थ है एब्सेंट। जिनके ब्लड में इस तरह का आरएच एंटीजन होता है वो आरएच पॉजिटिव होते हैं, और जिनके ब्लड में ये आरएच प्रोटीन नहीं होता है वो आरएच नेगेटिव होते हैं। अब हम बात करते हैं कि ये क्या इंपैक्ट डालता है। जिसका भी ब्लड ग्रुप नेगेटिव होता है उसको जीवन भर कोई प्रॉब्लम नहीं आती। प्रॉब्लम कहाँ आती है? प्रॉब्लम आती है आने वाले बच्चे में। कैसे आती है? ब्लड ग्रुप का निर्धारण कैसे होते हैं, हम पहले इस पर बात करते हैं। संतान में ब्लड ग्रुप की संभावना क्या होती है? अगर माँ ब्लड ग्रुप बी है और फादर ब्लड ग्रुप ए है या वाइस वर्सा, तो ये चारों तरह के ब्लड ग्रुप इसमें आ सकते हैं। दूसरी स्थिति ये है ए बी। ए बी किसी के साथ भी अगर उसका मैच होता है तो ओ को छोड़कर, क्योंकि ए बी की ओ के साथ बनती नहीं है, ओ को छोड़कर बाकी ग्रुप आ सकते हैं। अब ओ की किसी भी किसी के साथ भी अगर मैचिंग होती है तो संतान में ओ भी आ सकता है, ए भी आ सकता है, बी भी आ सकता है, किंतु ए बी नहीं आएगा। अब प्रश्न उठता है अगर ओ का ए बी के साथ मैच हो जाए तो, क्योंकि बनती तो नहीं है, तो वो ओ भी नहीं होगा, वो ए बी भी नहीं होगा, बचा क्या? ए और बी। यानी ए बी के साथ अगर ए बी का मैच किया जाए, यानी मदर भी ए बी ब्लड ग्रुप है, फादर भी ए बी ब्लड ग्रुप है, तो क्या होगा? ए बी खुद भी आ सकता है, वो ए भी हो सकता है, वो बी भी हो सकता है, लेकिन ओ नहीं होगा। बी का बी के साथ अगर मैच है तो वो या तो बी होगा या ओ होगा। ए का ए के साथ है तो या वो खुद ए होगा या ओ होगा।
अब बात करते हैं आर एच पॉजिटिव और आर एच नेगेटिव पर। अगर फादर आर एच नेगेटिव है, मदर आर एच पॉजिटिव है किसी भी ब्लड ग्रुप से, तो यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। मदर आर एच पॉजिटिव, फादर भी आर एच पॉजिटिव, यहाँ भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ आती है? जब फादर आर एच पॉजिटिव है और मदर आर एच नेगेटिव है और बच्चे का blood group R H positive है। अगर बच्चे का blood group R H negative है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। प्रॉब्लम आएगी डिफरेंट ब्लड ग्रुप का बच्चा एक नेगेटिव ब्लड ग्रुप वाली माता के पेट में है। पहले बच्चे में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। पहले का मतलब यहाँ पहला है, पहला जीवित बच्चा नहीं, चाहे मिस्ड अबॉर्शन हुआ हो या एमटीपी करवाई गई हो तो वो पहला बच्चा है। तो पहले बच्चे के जन्म के समय erythroblastosis होता है तो बच्चे का ब्लड स्प्लिट होकर मदर की यूट्राइन कैविटी में आता है, तो वहाँ से माँ के ब्लड में मिक्स हो जाता है। तो माँ के ब्लड में जो आर एच पॉजिटिव गया, यानी आर एच एंटीजन गया है जो, वो उसके लिए एक फॉरेन बॉडी है। तो इसके लिए उसका शरीर उससे लड़ने के लिए एंटीबॉडी बना लेता है, जो कि दूसरे बच्चे के लिए घातक होती है। अगर दूसरा बच्चा आर एच नेगेटिव है तो भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर दूसरा बच्चा भी आर एच पॉजिटिव है तो ये एंटीबॉडी प्लेसेंटा के जरिए बच्चे में के शरीर में घुस जाती है और शरीर में घुसकर क्या करती है कि रेड ब्लड सेल को नष्ट करने लगती है। परिणाम स्वरूप बच्चा पीला पड़ जाएगा, कमजोर हो जाएगा, एचबी कम हो जाएगा। जो बच्चे का 15-16 एचबी होना चाहिए वो 5-6 पे आ जाएगा। अगर अल्ट्रासाउंड कराएंगे तो बच्चा बुद्धा पोजीशन में जैसे पॉलिथी मार के बैठते हैं इस टाइप का आएगा। यहाँ से पता लगेगा कि बच्चे में ये दिक्कत आ रही है, बच्चा सूज गया है, उसमें यानी hydrops fetalis हो गया है, जॉन्डिस भी हो सकता है, सीवियर जॉन्डिस, लीवर की गंभीर बीमारी पैदा हो गई है, असाइटिस हो जाए, या उसकी श्रवण क्षमता चली जाए, या उसकी बौद्धिक क्षमता चली जाए, या उसको और किसी तरह की विकलांगता आ सकती है। तो ये rh incompatibility की वजह से जो हियरिंग इम्पेयरमेंट आती है ये यहाँ पर आती है। और इसका उपाय क्या है, क्या करें कि ऐसा ना हो? Rh नेगेटिव ब्लड की महिलाओं को शादी भी करनी चाहिए और बच्चे भी पैदा करने चाहिए। तो इस चीज़ से बचा कैसे जाए, इसके लिए जैसे ही पहला बच्चा जन्म लेता है, जन्म के बहत्तर घंटे में एंटी डी नामक एक इंजेक्शन दिया जाता है, जिससे कि उसकी एंटीबॉडी बनने से उस रोका जा सके। बहत्तर घंटे के बाद फिर वो काम नहीं करेगा क्योंकि एंटीबॉडी पूरी तरह से विकसित हो जाएगी। उसका भी ट्रीटमेंट है, वो गायनोकोलॉजिस्ट, बड़ा लंबा ट्रीटमेंट चलता है, हो जाता है। अब अगर हमने अल्ट्रासाउंड कराया और पता लगा कि बच्चे में एच बी डाउन चला गया, अब ऐसी टेक्निक भी भारत में आ गई है कि माँ के पेट में ये पता लग जाएगा कि बच्चे का एच बी डाउन है और उसको ब्लड ट्रांसफ्यूज़न माँ के पेट में ही दिया जा सकता है कोड के जरिए, और हर डेढ़ महीने के बाद उसको ट्रांसफ्यूज़न दिया जाता है। अट्ठाईस हफ्ते का जब भ्रूण होता है तो एंटी डी का इंजेक्शन दिया जाता है, फिर जन्म के वक्त फिर से दिया जाता है माँ को, बच्चे को नहीं, माँ को, ताकि वो एंटीबॉडी को बनने से रोका जा सके, डिस्ट्रॉय किया जा सके। तो rh incompatibility में यही चीज़ है, इसमें सावधानी रखनी है, बहुत चीज़ों से बचा जा सकता है। कोशिश तो यही होनी चाहिए कि अगर फीमेल नेगेटिव rh वाली फीमेल की शादी नेगेटिव rh मेल से करवाई जाए, चूँकि नेगेटिव rh वाले लोग बहुत कम होते हैं तो पॉजिटिव से भी करानी पड़ेगी। और अगर उसके हस्बैंड rh पॉजिटिव हैं और फीमेल rh नेगेटिव है, तो जो मैंने सावधानियां बताई हैं वो अगर बरती जाएं तो बच्चे स्वस्थ पैदा हो सकते हैं। तो ये थी rh incompatibility. नमस्कार।